जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग तिलक वेंचर लिमिटेड कंपनी के बारे में बात करेंगे, जानने का प्रयास करेंगे कि इसका लोअर सर्किट आखिर कब ब्रेक होगा और इसमें अपर सर्किट लगे ताकि जो इसके शेयर प्राइस लगातार नीचे की तरफ जा रहा है कई दिनों से वो ऊपर जाता हुआ दिखाई दे और हमें एक जो कंसिस्टेंसी घाटा हो रहा है उसकी रिकवरी हो सके, उसकी भरपाई हो सके। आइए एक एक चीज़ पर विस्तार से बात करते हैं और जानने का प्रयास करते हैं कि इसका लोअर सर्किट कितने दिनों बाद ब्रेक हो सकता है। आइए देखिए, तिलक वेंचर लिमिटेड यह कंपनी जो फाइनेंस सेक्टर की कंपनी है। देखिए कंपनी का मार्केट कैप है 303 करोड़। मार्केट कैप के लिहाज से कंपनी ठीक है और जब 303 करोड़ की बात करते हैं तो इतना जान लीजिए कि यह कोई पेनी स्टॉक नहीं है। शेयर प्राइस देखिए तेईस रुपये छः पैसा और अभी लगता है डाउन ट्रेंड में क्योंकि इसमें लोअर सर्किट लगा हुआ है और यह हाई लगा चुका है चौवन रुपये चार पैसा का। आपको याद होगा जब पिछले बार यहाँ तक हाई लगाया था, यहीं से इसका लोअर सर्किट लगा था और तब से लोअर सर्किट बीच में टूटा भी था, फिर एक बार अपर सर्किट लगा, लेकिन ये हाई को ब्रेक नहीं कर पाया। और तब भी मैंने कहा था कि एक रुपये से जो शेयर प्राइस टूट कर लगातार चौवन रुपये तक आया, उसमें लोअर सर्किट लगता है और दोबारा अपर सर्किट लगता है, तो इसके बहुत कम चांस है कि एक ही अपर सर्किट में अपने पिछले हाई को तोड़ दे। इस बार जो अपर सर्किट लगेगा तो निश्चित ही अपने हाई को तोड़ते हुए नजर आएगा। इसके दो मेजर सपोर्ट्स हैं, एक है इक्कीस रुपये अस्सी पैसा, अभी तेईस रुपये छः पैसा के आसपास इसका शेयर का प्राइस है। डाउन होते होते इक्कीस रुपये अस्सी पैसा तक आ सकता है। यहाँ से प्रबल चांस है कि इसका शेयर प्राइस अप जाए। अगर यहाँ पर भी शेयर प्राइस अप नहीं जाता है तो दूसरा सपोर्ट है बीस रुपये पचासी पैसा। बीस रुपये पचासी पैसा एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। यहाँ तक शेयर प्राइस आने के बाद बहुत प्रबल संभावना है कि इसका शेयर प्राइस ऊपर जाए, लोअर सर्किट ब्रेक हो जाए। लेकिन फिर भी अगर बीस रुपये पचासी पैसा तक भी शेयर लोअर सर्किट नहीं ब्रेक होता है तब हमें बहुत ज़्यादा नुकसान होने की संभावना है। लेकिन घबराने की बात नहीं है, हम इसका फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं शॉर्ट में और जानने का प्रयास करते हैं कि क्या इस कंपनी का फंडामेंटल इतना कमज़ोर है कि इस कंपनी का कंपनी का शेयर प्राइस में इतना लंबा लोअर सर्किट चले। आइए देखते हैं। देखिए हम अभी फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार इक्कीस बाईस चल रहा है, उस इस फाइनेंशियल ईयर का कुछ डेटा आपको बताते हैं। क्वार्टर वन का रिजल्ट जो कंपनी का आया था काफ़ी बढ़िया था। क्वार्टर वन के रिजल्ट में कंपनी का income, revenue, earning per share हर एक चीज़ बढ़ा था। लेकिन वहीं जब क्वार्टर टू का रिजल्ट आया तो क्वार्टर वन के रिजल्ट में जो बेनिफिट हुआ था उसमें हर एक चीज़ में इसको नुकसान हुआ था, हर एक चीज़ इसका इनकम प्रॉफिट कम हो गया था। और क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आने भी पेंडिंग है, बाकी है। अगर क्वार्टर थ्री के रिजल्ट क्वार्टर टू से बेहतर होता है तब निश्चित ही इसका लोअर सर्किट ब्रेक होगा और इस कंपनी का शेयर प्राइस अपने हाई को भी तोड़ते हुए नजर आएगा, काफ़ी ऊपर जाएगा अगर क्वार्टर थ्री का रिजल्ट क्वार्टर टू से बेहतर होता है तो। अब देखिए कुछ अच्छी चीज़ें भी हैं वो मैं आपको बताता हूँ। अगर हम ईयरली बेसिस पर बात करें तो ये कंपनी लगभग लगभग डेट फ्री होगी, कंपनी के ऊपर कोई कर्जा है नहीं। दूसरा मेन फैक्टर आरएसआई है। देखिए पिछले बार जब चौवन रुपये के आसपास शेयर का प्राइस गया था तब इसका आरएसआई पंचानवे को पार कर गया था, वहाँ लोअर सर्किट लगना जरूरी था। और आरएसआई जब लोअर सर्किट लगा तो आरएसआई कम होता तो पच्चीस के आसपास आया था, तब फिर इसमें अपर सर्किट लगा था। और अभी आरएसआई सैंतीस के आसपास है और अभी डाउन हो रहा है। डाउन हो होकर मुझे उम्मीद है जैसे बीस पच्चीस के आसपास आएगा लोअर सर्किट ब्रेक होगा और उस कंपनी में फिर से अपर सर्किट लगते हुए दिखाई देगा।
तो आई होप मैं जो समझाना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। अगर आपके पास इस कंपनी के शेयर है तो आपको घबराना नहीं है, होल्ड कीजिए। मार्केट में आप कमाने आए हैं, ऐसे पैनिक हो जाइएगा और पैनिक सेलिंग कीजिएगा तो फिर मार्केट से पैसा कमा नहीं पाइएगा। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट का सोच रखिए। इतना भी कंपनी का फंडामेंटल बैड नहीं है कि ये कंपनी हमें मुनाफा कमा के नहीं दे सकती है। भरोसा रखिए, कंपनी का शेयर प्राइस ऊपर जाएगा, जरूर जाएगा। बाकी आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। शुक्रिया।